नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं Tech House. इंडिया की अगर मैं बात करूं तो इंडिया एक बहुत ही बड़ा ऑटो मार्केट है। यहाँ पे लाइक हर साल बाहर से बहुत सारी कंपनीज आती हैं अपने अपने व्हीकल्स को लॉन्च करने के लिए। इतने बड़े ऑटो मार्केट के होने के साथ ही इंडिया के अंदर अभी तक जो है किसी भी तरह का लाइक ऑटो ड्राइविंग कार या ऑटोनोमस कार जो है अवेलेबल अभी तक नहीं है। अगर मैं बात करूं इस तरह की car की तो यूएस के अंदर एक tesla नाम की कंपनी है, I hope आपने नाम सुन ही रखा होगा। तो tesla जो कंपनी है वो अपने कारों के अंदर जो है ऑटोनोमस car या autopilot फीचर जो है प्रोवाइड करती है। इसके तहत आप जो है car को ड्राइव कर सकते हैं, car के अंदर आपको बैठना है और आपको ड्राइव नहीं करनी है। टोटली वो car जो है अपने आप ही जो है रोड के ऊपर चलेगी और जहां भी आप अपने डेस्टिनेशन सेट करते हैं वहां आपको पहुंचा देगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि tesla का जो ऑटोनोमियस फीचर है वो काम कैसे करता है, कैसे वो जो car है अपने सामने आने वाले किसी भी तरह रुकावट को पहचानती है, कैसे वो रोड पे आने वाले ब्रेकर्स या किसी तरह के गड्ढों को पहचानती है, साथ ही में रोड पे होने वाले लाइक लगने वाले सिग्नल्स हों या किसी तरह के साइन बोर्ड हो तो उनको वो कैसे डिटेक्ट करती है और उसके हिसाब से आपका जो रास्ता है वो तय करती है।
सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं कि कैसे इसके जो सेंसर हैं वो ऑब्स्टेकल को पहचानते हैं, प्रोसेस करते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि छोटे से छोटे ऑब्जेक्ट को बड़ी ही ईजिली डिटेक्ट कर लेती है। यहाँ तक कि इसके सेंसर चाहे लेंस हों या कोई ट्रैश कैंस हों या पेंटेड एरोज हों, सबकी पहचान करती है और उसी हिसाब से आपका जो ड्राइविंग एक्सपीरियंस है वो तैयार करती है।
अब अगर बात करें बेसिक लेवल से तो विजुअल फीडबैक ये car लेती है 8 ऑन बोर्ड कैमरा से, 3 विंडस्क्रीन पे लगे होते हैं। इनके जो मेन कैमरा होते हैं उसकी जो विजुअल रेंज है वो 150 होती है, दूसरे कैमरा की जो रेंज है वो 60 और थर्ड जो कैमरा है उसकी 250 मीटर की रेंज होती है। साइड के जो दो कैमरा हैं वो वाइड एंगल कैमरा होते हैं। इनके बाद 4 और कैमरे लगे होते हैं जो साइड में लगे होते हैं, ये जो है टाइट स्पॉट को कैप्चर करते हैं। इसके बाद जो एट्थ कैमरा है वो पीछे लगा होता है जिसकी रेंज होती है 50 मीटर और वो पार्किंग कैमरा होता है, पार्किंग के लिए जो है यूज़ किया जाता है। car में फ्रंट फेसिंग रडार लगे होते हैं जो कि ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करते हैं। इनकी जो रेंज होती है वो 160 मीटर की होती है जिसमें ये रेडियो वेव्स को बाउंस करते हैं। इसके साथ ही car में 12 स्मॉल डॉट्स अल्ट्रासाउंड सेंसर लगे होते हैं। इनकी जो रेंज होती है वो 8 मीटर तक होती है। ये जो सेंसर हैं आसपास के किसी भी तरह के ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करते हैं, लाइक car के आसपास जो है कोई कुत्ता ना हो या कोई बच्चा जो है आसपास car के ना हो, तो इस तरह के ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करते हैं।
इन सभी टेक्नोलॉजी के साथ ही tesla car में जो अगर मैं बात करूं बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी के जीपीएस और वर्ल्ड क्लास मैपिंग सिस्टम जो कि हेल्प करते हैं आपको आपकी डेस्टिनेशन तक पहुंचाने के लिए। सबसे ऊपर अगर बात करें तो tesla car में लगा है सेंट्रल कंप्यूटर। ये जो सेंट्रल कंप्यूटर है यही है जो tesla car का हार्ट है जो कि इसमें लगा हुआ है। टॉप क्लास का चिप सिस्टम जो कि इतने सारे इनपुट सोर्स को प्रोसेस करता है, जिसे कहते हैं सेल्फ ड्राइविंग चिप। ये कंप्यूटर 26 ट्रिलियन ऑपरेशन को प्रोसेस करता है सिर्फ एक सेकंड में, जिसकी वजह से रियल टाइम हैजर्ड्स को ये जो है प्रोसेस करता है। इस चिप सिस्टम के बारे में अगर बात करें तो इस सेंट्रल कंप्यूटर के अंदर बहुत सारी चीज़ें पहले से ही सेव रहती हैं, लाइक सिग्नल्स को डिटेक्ट करना हो या साइन बोर्ड्स को रीड करना हो या लेंस के बारे में जानकारी पहले से ही इन्हें पता होती है। लेकिन इस car के बारे में जो सब अच्छी चीज़ मुझे लगती है वो है इसका लर्निंग सिस्टम, यानी ये car जो है अपने आप आपके माहौल के हिसाब से चीज़ों को समझती है, लर्न करती है और बहुत सारा डेटा सेव करके जो है tesla के हेडक्वार्टर भी भेजती है, जिससे इनके आने वाले जो नए जो सॉफ्टवेयर अपडेट हैं उनमें ये जो जानकारी जो है वो ये डाल सकें। इन सभी फीचर्स के बाद भी tesla को जो है लेवल टू ऑटोनोमस car की ही रेटिंग प्रोवाइड है। मतलब ये है कि ड्यूरिंग द ट्रैवल आपको स्टीयरिंग के ऊपर हर समय हाथ रखना ही होगा और ज़रूरत पड़ने पर आपको खुद भी ड्राइव करना है। एक्चुअली ऑटोनोमस car के अंदर लेवल वन से लेके लेवल फाइव की रेटिंग होती है। लेवल फाइव का मतलब है कि car में सिर्फ आपको बैठना है, उसके बाद आप सो सकते हैं, साइडों में देखिए, मतलब आपको कुछ भी नहीं करना। लेकिन अभी tesla जो है लेवल टू तक ही पहुंची है, लेकिन इन फ्यूचर में जल्द ही ये जो है लेवल फाइव तक पहुंच जाएंगे। उसका मतलब होगा कि आपको जो है ना स्टीयरिंग पे हाथ नहीं रखना पड़ेगा और car फुल्ली ऑटोमेटिक चलेगी।
इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही। ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए कितनी यूज़फुल रही आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपके कोई भी सजेशन हो या किसी भी तरह के कोई चीज़ हो तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और साथ ही ऐसी टेक और ट्रेंडिंग वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए Tech House चैनल को। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।